अज आपके बीच में एक चमतकारी रिजल्ट सियर करना चाहते हैं जो बीमारी से काफी ग्रस थे और बेट पर पड़े रहते थे चलने फिलने में असमर्थ थे चलते नहीं थे तो चलिए उन ही से मैं उनके जुमान से पूछना चाहता हूँ कि उनको क्या-क्या दीकत हो गया था तो बाबा बताई आपका नाम क्या हो गया राम देयाल महतो जी नाम हो गया आप किस गाउं से बोल रहे हैं तिलवती गाउं थाना कहां पड़ता है और जीला कौन सा है और अंगाबाद बिहार राज से बोल रहे हैं तो आपको क्या क्या समझ्जा हो गया था तो कहीं से इलाज भी करवाय थे अच्छा कहां से इलाज करवाय थे तो यानि पहले आप गोह से इलाज करवा रहे थे गोह के बाद फिर आजिंदर सर से आपको मुलाकात हुआ परिवार थे तो हमको बुलाए बुलाने के बाद आपको कौन-कौन सा पोड़क चला दिखाईए तो पोड़क हाँ यह है एस्किलेपियस बेलनेस का और्थो डॉक हाँ दूसरा दिखाईए और यह रहा एस्किलेपियस बेलनेस का थंडर बलास्ट इधर से इसे हाँ फंडर बलास्ट और इमोनो डॉक एसकलेपियस विलनेस ये रहा आपका काडियो डॉक हां रखिये काडियो डॉक और ज्येसी वाल ज्येसी वाल तेल ये लगाने के लिए तेल लगाते हैं ना अच्छा और ये पंच तूलसी एस्किलेपियस विलनस का तो इन्हों ने ये सारे पोड़क को इस्तेमाल कि ये कितना डबा अभी तक पी लिये हैं अब ही एक अग डबा सब में से पीए हैं अच्छा ये बताईए कि एक डबा पीने के बाद आपको क्या-क्या फैदा हुआ चलिए यानि बेट पर पड़े रहते थे आप आईसी ही चलना शुरू कर दिया यानि दवा जो है से आपको बहुत काम किया है आच्छा तो ये बताईए कि आप चल के दिखा सकते हैं हाँ तो दिखाईए चल के खड़ा हो ये तो चल के दिखाईए चलिए आप आगे अच्छा ठीक है आप वापस आजाईए तो इन्होंने पहले उट करके बैठते भी नहीं थे बैठाया जाता था पकड़ करके आज ये देखिए ये अपने से स्वता चल भी रहे हैं चल करके दिखा रहे हैं तो इनका बहुत ही सांदार रिजल्ट आया है बेठ जाईए तो आप दवा खाने के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं अच्छा महसूस कर रहे हैं और ये आपके लड़का हुए आईए सामने आईए तो बताईये सर आपका सूब नाम क्या हुआ अच्छा यह आपके पीता जी हुए ना अच्छा दवा लेने से पहले इनका क्या परसानी था थोड़ा आपके मुग से सुनना चाहते हैं तो यह दवा से काफी हैदा किया है संतुष्टी है और यह आपका क्या नाम हुआ अच्छा तो जब से यह जो दवा चल रहा था उस टाइम से तो आप देख रहे हैं अच्छा आप ही दवा को खिलाते हैं तो अब बताईए कि उस बीमारी में से जो कश्ट हुआ था उस बीमारी में से अभी कितना परसेंट सही हुआ है अच्छा उस बीमारी में से इनको एकक डबा थंडर बलास्ट एक डबाई मोनोड़क काडियोड़क और और अर्थोड़क और तुलसी और तेल एकक डबा में मतलब 50% 80% लगभग आपको फैदा हुआ है तो इस कंपनी का जो MD सर है संजीब कुमार जिन्होंने इतना सांदार प्रड़क्ट बना है उनके लिए क्या बताना चाहते हैं उनके लिए धन्यवाद देना चाहते हैं शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आज ऐसी ऐसे पेसेंट जो लाइलाज जो डाक्टर के पास कोई इलाज नहीं है और इन्होंने जो प्रड़क्ट बना है आज लोग ठीक हो रहे हैं इनके लिए तहे दिल से हम लोग चाहते हैं ठीक है सर थैंक यू थैंक यू